दोस्तों Naya Ration Card online Kaise Banaye इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं। अगर अभी तक दोस्तों आपका राशन कार्ड नहीं बना है और आप एक Naya Ration Card बनाना चाहते हैं राशन लेने के लिए या फिर डॉक्यूमेंट के पर्पज से, तो आसानी से दोस्तों आप Naya Ration Card online बना सकते हैं। इसके लिए आपको इधर उधर भागदौड़ नहीं करना है, किसी को एक्स्ट्रा पैसे देने की जरूरत नहीं है, सारा काम दोस्तों आपका ऑनलाइन हो जाएगा। ठीक है, तो कैसे आप ऑनलाइन राशन कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे, पूरा प्रोसेस क्या है इस वीडियो के अंदर मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। तो उसके लिए बस आप इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो।
दोस्तों Naya Ration Card apply करने के लिए सबसे पहले आपको नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल को ओपन कर लेना है। इस पोर्टल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी पोर्टल से आप न्यू राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इस पोर्टल पर आने के बाद आपको साइन इन एंड रजिस्टर के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर पब्लिक लॉगिन आएगा, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने इस तरह से एक नया पेज खुलकर आ जाता है, आप यहां पर देख सकते हैं। अब इस पोर्टल पर सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहां पर ऑप्शन दिया हुआ है new user sign up here, आप यहां पर देख सकते हैं। तो इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके सामने दोस्तों रजिस्ट्रेशन पेज खुलकर आ जाता है। यहाँ पर बस आपको अपना कुछ डिटेल देना है, जैसे कि नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, उसके बाद login ID, mobile number, Aadhaar number, address, ये सब आपको यहाँ पर फिलअप कर लेना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपको कंसेंट दे देना है। कंसेंट देने के बाद आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। आपका रजिस्ट्रेशन इस पोर्टल पर हो जाएगा। ठीक है, रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको लॉगिन वाले पेज पर चले आना है। अब लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना लॉगिन आईडी यानी कि यूजर आईडी टाइप करना है जो आपने बनाया। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको पासवर्ड टाइप कर देना है, कैप्चा कोड को यहाँ पर टाइप करना है और साइन इन के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे आप साइन इन के ऊपर क्लिक करते हैं आप यहाँ पर साइन इन हो जाएंगे, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी दिया है, इसी पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया है न्यू रजिस्ट्रेशन का, तो इसी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है Naya Ration Card apply करने के लिए। ठीक है, अब यहाँ पर आपको अपना जो स्टेट है उसे सेलेक्ट करना होगा, किस स्टेट का आप राशन कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको अपना स्टेट का नाम सेलेक्ट करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। इस तरह से दोस्तों आपके सामने जो पूरा फॉर्म है ये खुलकर आ जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ऑनलाइन फॉर्म है, इसे भरना है। ठीक है, टोटल यहाँ पर सात स्टेप दिया है जिसमें आपको ये फॉर्म भरकर सबमिट करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको यहाँ पर राशन कार्ड का कैटेगरी सेलेक्ट करना होगा, कौन सा राशन कार्ड आप बनाना चाहते हैं, बीपीएल या फिर पीएचएच राशन कार्ड। ठीक है, तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर अंत्योदय अन्न योजना सेलेक्ट करते हैं जिसमें हमें बीपीएल राशन कार्ड मिल जाएगा। ठीक है, तो ये सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर राशन सेलेक्ट करना है क्योंकि हमें राशन लेना है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर फोटो अपलोड करना है। अगर आप खुद का राशन कार्ड अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपना खुद का फोटो जो है अपलोड कर लेना है पासपोर्ट साइज। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम टाइप करना है, जो नाम आपके आधार कार्ड पर दिया है वही नाम आपको यहाँ पर टाइप करना है, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पर लोकल लैंग्वेज में भी नाम टाइप करने के लिए बोला जाता है, तो ये ऑप्शनल है, आप इसे टाइप कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है इस प्रकार से। यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, वही डेट ऑफ बर्थ जो आपके आधार कार्ड पर दिया है सेम टू सेम, ठीक है। आधार कार्ड का डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको मदर नेम टाइप करना है, आपके माताजी का नाम। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने पिताजी का नाम टाइप कर देना है, ठीक है। जिसके बाद आपका मैरिटल स्टेटस क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि आप शादीशुदा है या फिर सिंगल है, जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर इंडियन रहने देना है, मोबाइल नंबर अपना टाइप करेंगे और ईमेल आईडी यहाँ पर टाइप कर देंगे, ठीक है। जिसके बाद इस साइड आएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ जनरल Detail देना है, जिसमें अगर आपका वोटर आईडी कार्ड बन गया है तो वोटर आईडी कार्ड नंबर आपको यहाँ पर टाइप करना होगा, नहीं बना है तो छोड़ सकते हैं। उसके बाद अगर आपके पास मनरेगा जॉब कार्ड है तो ऐसे में आप क्या करेंगे, चेक बॉक्स पे यहाँ पर क्लिक करेंगे और मनरेगा जॉब कार्ड नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे। अगर दोस्तों आपका मनरेगा जॉब कार्ड नहीं बना है तो इस पर आपको क्लिक करने की जरूरत ही नहीं है, इसे आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अब आपको अपना आधार नंबर देना है, ठीक है। आधार नंबर आपको यहाँ पर सही सही देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है, प्रोफेशनल Detail देना है, आप क्या काम करते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आपका एनुअल इनकम कितना है वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद ये सब दोस्तों ऑप्शनल है, इसे आप छोड़ दीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है। अब बस आपको सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद अगला स्टेप आ जाता है एड्रेस Detail का, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना जो प्रेजेंट एड्रेस है, प्रेजेंट टाइम में आप जहाँ पर रह रहे हो वहाँ का दोस्तों पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। प्रेजेंट एड्रेस देने के बाद इस साइड देना है परमानेंट एड्रेस, आपका जो परमानेंट एड्रेस है उसे इस साइड आपको टाइप करना है। अगर दोनों एड्रेस सेम है तो बस आप ये चेक बॉक्स पे क्लिक कर देंगे, ऑटोमेटिक दोस्तों कॉपी पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर एड्रेस देना है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद अगला स्टेप आ जाता है एडिशनल इन्फो का, ठीक है। तो एडिशनल इन्फो में आपको क्या करना है, अदर Detail देना है। अदर Detail में सबसे पहले आप अपना जो कास्ट कैटेगरी है वो सेलेक्ट करेंगे, किस कैटेगरी के आप हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हाउस टाइप बताना है कि जो आपका घर है वो किस टाइप का है, पक्का मकान है या फिर घर नहीं है या फिर रेंट पे है, जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको बैंक Detail देना है। तो बैंक Detail देने के लिए सबसे पहले चेकबॉक्स पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको पूरा बैंक Detail देना है, जिसमें अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर टाइप करना है, बैंक नेम यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ब्रांच आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, आईएफएससी कोड ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप बैंक Detail नहीं देना चाहते तो इस पर आपको क्लिक करने की जरूरत नहीं है, छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर गैस कनेक्शन Detail आपको देना है। तो Detail देने के लिए चेकबॉक्स पे क्लिक करेंगे तो सभी Detail डालने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप ज़रूरी नहीं मीन्स देना नहीं चाहते तो आप इसे छोड़ सकते हैं, ऑप्शनल है ये भी, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर इलेक्ट्रिक कनेक्शन detail आपको देना है, तो ये भी ऑप्शनल है, आपके ऊपर है, दे सकते हैं नहीं तो नहीं दे सकते, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे, अगर आपके अंदर कोई भी फिजिकली डिसेबिलिटी है तो आपको ये वाला ऑप्शन फिलअप करना है, नहीं तो आप इसे छोड़ देना, ठीक है। उसके बाद अगर आपके अंदर कोई क्रिटिकल इलनेस है, गंभीर बीमारी है, तो आपको ये भरना है, नहीं तो इसे भी आपको छोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपके सामने अगला स्टेप आ जाता है आरसी मेंबर का, यानी कि राशन कार्ड मेंबर, ठीक है। अब जितने मेंबर को आप ऐड करना चाहते हैं, जितने भी आपके फैमिली में मेंबर हैं, सबको ऐड करने के लिए आप यहां पर ऐड मेंबर के ऊपर क्लिक करेंगे। इस तरह का आपके सामने फॉर्म ओपन होगा। यहां पर दोस्तों आपको detail डाल देना है सबका, ठीक है। सबका detail डालने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, नीचे चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर मेंबर ऐड होते जाएंगे, ठीक है। जितने भी मेंबर को आप ऐड करना चाहते हैं यहाँ पर आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने अगला स्टेप आ जाता है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला डॉक्यूमेंट देना है आइडेंटिटी प्रूफ, ठीक है। तो सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप Aadhaar card, voter ID card, driving licence, PAN card, passport, ठीक है, जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है उसे दोस्तों आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट नंबर टाइप करना है। यहाँ पर इशू डेट आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, ठीक है। अपलोड करने के लिए साइज़ 200 के बी होना चाहिए, आप यहाँ पर देख लीजिए, या फिर इससे कम। उसके बाद एड्रेस प्रूफ आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पर तीन डॉक्यूमेंट का नाम दिया है, जो भी आप देना चाहते हैं। हाउस टैक्स रिसिप्ट दे सकते हैं, बैंक पासबुक दे सकते हैं, ठीक है। तो जो भी आपके पास है उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद डॉक्यूमेंट नंबर यहाँ पर टाइप करना है, डेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, इशू डेट। उसके बाद यहाँ पर चूज़ फाइल के ऊपर क्लिक करके डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, ठीक है। तो इस तरह से दो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अपलोड करना है और नीचे आना है, सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद अगला स्टेप आ जाता है एनएफएससी क्राइटेरिया का। अब ये दोस्तों एक ऑप्शनल है, यहाँ पर वैसे हाउस का detail देना होता है पूरा, मीन्स पेपर एंड आपका घर है या फिर रेंट पे है, ठीक है, वो सब बताना होता है। तो अगर आप देना चाहें दे सकते हैं, नहीं तो ये एक ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। बस आपको क्या कर देना है, सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिनिश यानी कि लास्ट स्टेप आपके सामने ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले फेयर प्राइस शॉप सेलेक्ट करना है जहाँ से आपको राशन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके नियर बाई जो भी शॉप है उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इस प्रकार से आप देख लीजिए, सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव करेंगे आपका यहाँ से फॉर्म सबमिट हो जाएगा। और जैसे दोस्तों आपका राशन कार्ड बन जाता है, जो एड्रेस आपने दिया है उसी एड्रेस पर दोस्तों आपका राशन कार्ड स्पीड पोस्ट के जरिए आ जाता है। तो इस तरह दोस्तों आप ऑनलाइन Naya Ration Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।